मध्य प्रदेश की पांच बड़ी खबरें। पेट्रोल, डीजल और गैस की मूल्य वृद्धि के खिलाफ कांग्रेस के प्रदेश व्यापी आधे दिन के बंद के दौरान कांग्रेसियों ने इंदौर के रीगल चौराहे पर अनूठा प्रदर्शन किया। रीगल चौराहे पर कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने पेट्रोल पंप पर जाकर क्रिकेट खेला और विरोध जताया। मूल्य वृद्धि के लिए प्रधानमंत्री को जिम्मेदार ठहराते हुए कांग्रेसियों ने एक कार्यकर्ता को डमी पीएम भी बनाया। कांग्रेसियों का कहना है कि पेट्रोल की कीमत सौ रुपए को पार कर गई है, वहीं डीजल के दाम भी पिचासी रुपए तक पहुंच गए हैं। पेट्रोल डीजल महंगा होने का सीधा असर आम लोगों पर पड़ रहा है। जरूरत की हर वस्तु महंगी हो रही है। अहिल्या चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने भी बंद को समर्थन देते हुए दोपहर दो बजे तक अपने दुकान, संस्थान और प्रतिष्ठानों को बंद रखने का फैसला किया है। वहीं सारे पेट्रोल पंप भी सुबह नौ से बारह बजे तक बंद रहेंगे। मध्य प्रदेश में अभिनेत्री कंगना रनौत को लेकर हो रहा विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath के कट्टर समर्थक माने जाने वाले पूर्व मंत्री सुखदेव पांसे ने कंगना रनौत को लेकर विवादित टिप्पणी करते हुए उन्हें नाचने गाने वाली बताया है। वहीं अब बीजेपी कांग्रेस नेता के इस विवादित बयान पर हमलावर हो गई है। मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने कहा कि कांग्रेस का इतिहास रहा है, वह हमेशा से ही महिलाओं की बेइज्जती और अमर्यादित भाषा बोलती आई है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का यह इतिहास दिल्ली से लेकर भोपाल तक चलता आ रहा है, चाहे नैना साहनी मामला हो या सरला मिश्रा का मामला हो। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने लगातार महिलाओं पर उत्पीड़न किया है। हर महिला के प्रति अमर्यादित भाषा का प्रयोग करना कांग्रेस की परिणति है। गौरतलब है कि कलेक्टर को ज्ञापन देने गए कांग्रेस विधायक सुखदेव पांसे ने कंगना रनौत को नाचने गाने वाली कहा था। विधायक सुखदेव पांसे कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज के विरोध में कलेक्टर को ज्ञापन देने गए थे। कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर उस वक्त लाठीचार्ज किया गया जब वह कंगना रनौत की अपकमिंग फिल्म धाकड़ की शूटिंग रोकने के लिए गए थे। महंगाई के विरोध में कांग्रेस द्वारा किए जा रहे बंद को सफल बनाने के लिए पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह सड़कों पर नजर आए। राजधानी भोपाल के रोशनपुरा चौराहा पहुंचकर उन्होंने बंद के लिए सभी से समर्थन मांगा। भोपाल के रोशनपुरा पहुंचकर दिग्विजय सिंह ने भाजपा सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि पूरे देश में लगातार महंगाई बढ़ती जा रही है। पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस की वजह से गरीब तथा आम आदमी के बजट पर असर पड़ रहा है। नरेंद्र मोदी की यह खासियत है कि उन्होंने कोविड की आपदा को अवसर में बदलकर आम आदमी की जेब से पैसा निकाल दिया। आज के समय में सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी 2014 में नौ रुपए थी, वह आज बढ़कर बत्तीस रुपए अस्सी पैसे हो गई तथा डीजल पर सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी तीन रुपए पचास पैसे थी, जो बढ़कर लगभग बत्तीस रुपए अस्सी पैसा हो गई है। अपने बेबाक बयानों के लिए पहचाने जाने वाले दिग्विजय सिंह के इस करारे हमले पर अब देखने लायक होगा कि बीजेपी किस तरह से पलटवार करती है।
इंदौर क्राइम ब्रांच ने बड़ी कार्रवाई करते हुए अवैध हथियारों का जखीरा पकड़ा है। पुलिस ने इस कार्रवाई के दौरान अंतर्राज्यीय गिरोह के पांच सदस्यों को भी गिरफ्तार किया है, जिनके पास से भारी मात्रा में हथियार बरामद हुए हैं। इंदौर क्राइम ब्रांच को मुखबिर से सूचना मिली थी कि फायर आर्म्स का एक बड़ा जखीरा बेचने के लिए सिकलीगढ़ एवं अन्य खरीदने वाले एक जगह इकट्ठा हो रहे हैं। क्राइम ब्रांच ने तुरंत एक टीम गठित कर पांच आरोपियों को घेराबंदी कर पकड़ने में सफलता हासिल की है। आरोपियों के पास से उनतीस पिस्टल, 22 देशी कट्टे तथा 14 जिंदा कारतूस बरामद किए गए हैं। फिलहाल पुलिस पकड़े गए पांचों आरोपियों को कोर्ट में पेश कर रिमांड लेकर पूछताछ करेगी। सीधी बस हादसे में नहर में बहे कुकरीझर के अरविंद विश्वकर्मा 22 का शव पांचवें दिन मिला। शनिवार दोपहर करीब एक बजे गोविंदगढ़ थाने के अमीलकी गांव के पास नहर में अरविंद का शव मिला। आखिरी शव मिलने के बाद अब सर्च ऑपरेशन बंद कर दिया गया है। हादसे में मरने वालों की संख्या अब चौपन हो गई है। जबलपुर एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें शनिवार सुबह से ही सुरंग में सर्चिंग में जुटी हुई थी। हादसे वाले दिन अरविंद अपनी बुआ की बेटी यशोदा को एएनएम की परीक्षा दिलाने ले जा रहे थे, लेकिन बस के नहर में गिरने से दोनों की मौत हो गई। यशोदा का शव 16 फरवरी को ही मिल गया था। अरविंद चार भाई बहनों में से सबसे बड़े थे और इसी साल उनकी शादी होनी थी।